क्या आपके भी मनी प्लांट के पौधे की पत्तियाँ नहीं हो रही हैं चमकदार और हरी घनी? तो दोस्तों, इस वीडियो को आप पूरा ज़रूर देखिए, क्योंकि इस वीडियो में मैं आपके साथ इसी से जुड़ी जानकारी शेयर करने के लिए जा रहा हूँ और कुछ केयर टिप्स भी बताऊँगा मनी प्लांट की पत्तियों को चमकदार करने की और मनी प्लांट के पौधे को हरा घना करने की। तो दोस्तों, बने रहिए हमारे इस चैनल के साथ, जिससे मैं आप लोगों के साथ नई नई जानकारियाँ और नई नई वीडियो शेयर कर सकूँ। तो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे Indian beauty garden YouTube channel पर। तो आइए इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो देखिए, जैसे कि आप मेरा मनी प्लांट का पौधा देख रहे हैं, इस मनी प्लांट के पौधे की पत्तियाँ भी देख रहे हैं आप कि कितनी चमकदार बनी हुई हैं और इस पौधे पर बहुत ही ज़्यादा हरियाली छाई हुई है। इसी प्रकार आप लोग भी कर सकते हैं अपने मनी प्लांट के पौधे को हरा घना और चमकदार। अब मैं आपको ये बता दूँ कि मैंने अपना पौधा इस तरीके का किस प्रकार किया है। तो देखिए, मैं अपने पौधे पर पत्तियों को चमकदार करने के लिए एक चीज़ का स्प्रे करता हूँ, वो भी मैं आपको बताऊँगा कि आखिर में वो कौन सी चीज़ है। और इसको हरा घना करने के लिए इसमें दूसरा खाद देता हूँ। तो इसमें दो प्रकार के खाद देता हूँ और वो दोनों ही प्रकार के खाद मैं महीने में दो बार देता रहता हूँ और उसी की वजह से मेरा पौधा इस हालात में आप देख रहे हैं। अब मैं आपको ये बता दूँ कि आप जो मनी प्लांट का पौधा देख रहे हैं, तो इस मनी प्लांट के पौधे में मैं इस वीडियो में कुछ भी नहीं डालकर दिखाऊंगा, क्योंकि दोस्तों मैं जो फर्टिलाइज़र इस पौधे में देता हूँ वो महीने में ओनली दो बार देता हूँ। तो मैंने अभी चार पाँच दिन पहले ही इसमें फर्टिलाइज़र दिया है और उसका स्प्रे करता हूँ, उसका स्प्रे भी कर दिया है, इसीलिए मैं इस वीडियो में आपको कुछ भी नहीं डाल के दिखाऊंगा। तो दोस्तों, फर्टिलाइज़र और स्प्रे किसका करता हूँ वो मैं आपको आगे बताऊंगा। सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि मैंने आपसे बोला था शुरू में कि इस वीडियो में मैं मनी प्लांट के पौधे को हरा घना करने के लिए कुछ केयर टिप्स बताऊंगा। तो दोस्तों जान लीजिए आप मनी प्लांट के पौधे को हरा घना करने के लिए सबसे बेस्ट केयर टिप्स। तो दोस्तों जान लीजिए सबसे पहली टिप्स, देखिए मनी प्लांट की पत्तियों पर आपको दोनों टाइम पानी का स्प्रे करना है, जिससे होता क्या है कि मनी प्लांट की पत्तियों पर आप दोनों टाइम पानी का स्प्रे करेंगे तो पत्तियां फटेंगी नहीं और चमकदार बनी रहेंगी।
अब दोस्तों आप जान लीजिए दूसरी टिप्स। तो दूसरी टिप्स ये है कि मनी प्लांट के पौधे को आप जितना छाया में रखेंगे उतना ही आपका मनी प्लांट का पौधा रंग लाएगा, यानी कि ग्रीन बना रहेगा, बहुत ही ज़्यादा हरा घना बना रहेगा। और दोस्तों मैं आपको बता दूं कि मनी प्लांट के पौधे को आप अगर धूप में रख देते हैं तो उस पर कई तरह की परेशानियां बनना शुरू हो जाती हैं। जैसे कि मनी प्लांट के पौधे पर जो पत्तियां चमकदार रहती हैं वो फटना शुरू हो जाती हैं, इसीलिए मनी प्लांट के पौधे को धूप में ना रखें। अब जान लीजिए तीसरी केयर टिप्स। तो देखिए मनी प्लांट के पौधे में समय पर फर्टिलाइज़र होना ज़रूरी है, इसीलिए हम समय पर फर्टिलाइज़र देते रहेंगे तो मनी प्लांट का पौधा हरा घना बना रहेगा। तो केयर टिप्स पूरी हुई। अब हम जानेंगे कि मैंने आखिर में कौन से फर्टिलाइज़र डाले थे अपने पौधे में और मैं आपको कौन से फर्टिलाइज़र बताने जा रहा हूँ। तो दोस्तों वही फर्टिलाइज़र मैं आपको भी बताऊंगा जो मैंने अपने पौधे में इस्तेमाल किए हैं। तो जान लीजिए दोस्तों, मैं आपको बता दूं कि मनी प्लांट के पौधे की पत्तियों को चमकदार करने के लिए काम करता है Epsom salt fertiliser. Epsom salt एक ऐसा फर्टिलाइज़र है कि किसी भी पौधे की पत्तियों पर उसका स्प्रे किया जाए महीने में दो बार, तो वो पौधे की पत्तियों को इतना चमकदार बना देता है जैसे कि पौधे की पत्तियों पर पानी का अभी अभी स्प्रे किया है। तो इसके अलावा आप जान लीजिए मनी प्लांट के पौधे को तेज़ी से बढ़ाने के लिए और हरा घना रखने के लिए दूसरा फर्टिलाइज़र। तो दोस्तों वो कौन सा फर्टिलाइज़र है? सीवीड आप लोग जानते ही हैं। सीवीड एक ऐसा फर्टिलाइज़र है जो कि मनी प्लांट के पौधे को तेज़ी से बढ़ाने के लिए बहुत ही अच्छा काम करता है। इसीलिए मैं अपने पौधे में महीने में दो बार सीवीड यूज करता हूँ। और दोस्तों मैंने आपको दोनों ही फर्टिलाइज़र बता दिए हैं कि हमको अपने पौधे में इन दोनों का इस्तेमाल करना है और कैसे करना है, और कुछ केयर टिप्स भी बता दी हैं। केयर टिप्स भी बिल्कुल नॉर्मल ही बताई हैं मैंने आपको। मुझे उम्मीद है कि आप इन कामों को कर सकते हैं और अपने मनी प्लांट के पौधे को रख सकते हैं हरा घना और पत्तियों को चमकदार भी बना सकते हैं। तो उम्मीद है दोस्तों आप लोगों को ये वीडियो ज़रूर पसंद आई होगी, और वीडियो अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं वीडियो कैसी लगी। और आपने अभी तक ये चैनल नहीं किया है सब्सक्राइब तो इसे सब्सक्राइब कर लें। फिर मिलूंगा।